गुड मॉर्निंग गाइज, आज है 22 September. हम लोग डिस्कस करने वाले एक editorial फ्रॉम the Hindu और ये कम्प्लीटली हिंदी में रहने वाला है। बिगनर्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल हो सकता है। दूसरा, यहाँ मिलने वाला है आपको वोकैबुलरी का ऐसा तड़का जिसे देखकर हर कोई बड़का कहते हैं यार ऐसी भी वोकैब मिल सकती है जो एग्जाम में पूछी जाती है, बिल्कुल मिल सकती है, वो यहीं मिलेंगी, ठीक है। और the Hindu पढ़ना इसलिए ज़रूरी है। आज का हमारा editorial है साइलेंट किलर। ये साइलेंट किलर है कौन? देखिए, जितनी भी बीपी, बीपी की जो बीमारी होती है उसको बोला जाता है साइलेंट किलर। बीपी की बीमारी इन कितने पेशेंट है या कितनी बीमारी हमारे यहाँ पर है, ये सारी की सारी मैं आज आपको एक्सप्लेन करूँगा। इससे क्या-क्या खतरे हो सकते हैं, ये फैटल डिसीज है या नहीं है, ये सब मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ, ठीक है। India must get some, get more people to keep blood pressure under control. India get मतलब इंडिया में चाहिए लेना है लोगों को क्या, कीप, कीप मतलब रखना है ब्लड प्रेशर अंडर कंट्रोल, कि इंडिया के लोगों को ज़रूरी है कि ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखें, वरना क्या हो सकती है, मृत्यु हो सकती है, because of ये फैटल डिसीज है, ठीक है। ये समझ में आ गया, टाइटल और सब टाइटल दोनों ही क्लियर हो गए होंगे। अब मैं लेके चलता हूँ आपको इसकी वोकैब पर, जो कि आपके एग्जाम में चार चांद लगाएगी या प्रिपरेशन में, और मैं आपको कराऊंगा आज पी वाई क्यू जैसे कि डेली कराता हूँ, और तब आप जाके देखना कि आपका लेवल एक्चुअली क्या है। अगर सारे क्वेश्चन सही कर दिए तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं कर पाए तो मेहनत करने की ज़रूरत है। तो let's start, देखते हैं आज वोकैब में क्या क्या है। देख लेते हैं। सबसे पहले वोकैब की बात करूं, पहला वर्ड है ग्रिम, जिसका मतलब मनहूस भी हो सकता है, निठुर भी हो सकता है, या दुख होता है ना उसको भी बोल सकते हैं। गैस्टी जिसको हम बोलते हैं या ग्रूसम जिसको हम बोल सकते हैं, तो दोनों ही सिनोनिम है, क्लियर है। और दूसरा है कार्डियोवास्कुलर डिसीज, क्या होती है, हृदय रोग, a disease of the heart और ब्लड वेजल्स, यानी कि ब्लड से संबंधित, ठीक है, नसों में जो संबंधित है ना, ब्लड फ्लो करता है उससे, या फिर हार्ट की जो बीमारी होती है उसको कार्डियो, कार्डियोवास्कुलर डिसीज बोलते हैं। कंटिन्यूम का मतलब था सातत्य, मतलब कंटिन्यूस, बिना स्टॉपिंग, यानी कहने का मतलब है something that keeps going on, जो चलता रहे, चेंजिंग स्लोली ओवर टाइम, और वो बदलता भी रहे, that is called continuum होता है। ऑब्वियस बहुत ही अच्छा वर्ड है और ये कभी-कभी आ जाता है, नाउन है और इसका मतलब होता है मोटा, एक्सेसिवली फैट जिसको बोल सकते हैं, या फिर हम बोल सकते हैं कॉर्पुलेंट। बहुत ही अच्छा वर्ड है, ये भी वर्ड आया हुआ है और ठीक है, तो आपको मालूम होना चाहिए। स्केची का मतलब खाके के रूप में, यानी कि अनइलेबोरेट, मतलब बहुत ज़्यादा उसे एक्सप्लेन ना किया हो, giving only major points, major major points बता दिए हैं, लैकिंग कंप्लीटनेस, जहाँ पर पूर्णता की कमी होती है, that is called sketching, ठीक है, आप ये ध्यान रखना है। अच्छा वर्ड है और एग्जाम में बन सकता है आपके। स्ट्रोक का मतलब प्रभाव होता है, आघात होता है, जिसको हम स्ट्राइक स्मूथली, यानी प्रभाव, यानी अटैक करना smoothly, that is called stroke, ठीक है। कट डाउन का मतलब कटौती करना होता है, और ये फ्रेजल वर्ब और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना। हर चीज़ पूछी जाती है आपको, फिल, कभी फिल इन the blanks में पूछेगा, कभी इंप्रूवमेंट में पूछेगा, पूछेगा जरूर। मेक अ रिडक्शन इन या किसी भी चीज़ में कमी करना। तो ये थी आज की बुक ऐप। बुक ऐप कैसी लगी मुझे कमेंट में जरूर बताएं। अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर कर दें।
और डिसलाइक भी कर सकते हैं, वो चॉइस है। अगर आपने शेयर कर दिया तो, तो फिर मज़े आ गए भाई, फिर तो क्या टेंशन है, यानी सब्सक्राइब भी कर सकते हो साथ ही साथ, ठीक है। अब मैं चलता हूँ पी वाई क्यू पर। पी वाई क्यू बेहतरीन तरीके के हैं यहाँ पे, ठीक है। यानी कि मैंने आज टोटल सिनोनिम पूछे, कल भी पूछे थे, अगर कल वाली वीडियो नहीं देखी तो देख जरूर लें, ठीक है। आज पहला क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ, आज हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है the committee wanted us to explain this detail, ठीक है। यानी एक्सप्लेन का सिनोनिम बताना है, कोई भी बता सकता है, बहुत ही आसान है। पहला अगर वर्ड की बात करूं, कलेक्ट का मतलब इकट्ठा करना होता है, एलैबोरेट का मतलब किसी चीज़ को बड़ा चढ़ा कर कहना होता है, कि इनका मतलब उत्सुक होता है, ट्रबल का मतलब परेशानी, दुख कह सकते हो, ठीक है। तो आज आप आराम से यहाँ टिक कर सकते हो, second option is your answer, ठीक है। और हाँ, मुझे जरूर बताएं क्या आपने एक ही बार में जज कर लिया था, नहीं किया था तो मुझे बताएं क्यों नहीं कर पाए, क्या तैयारी में कमी है, देखते हैं। Next question, government's utilitarian stance was appreciate by all. इस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं और पूछ रहा है ना तो इसमें हाईलाइट किया हुआ है और पूछा है कि इसका सिनोनिम बताइए कि यूटिलिटेरियन स्टांस जो रवैया है उसका गवर्नमेंट का। अब देखिए मैं आपको बता दूं, सबसे पहले तो आपको ये मालूम होना चाहिए गवर्नमेंट का तो पूछा ही नहीं है इसमें, यूटिलिटेरियन का मतलब ही पूछा होगा और उसका मीनिंग क्या होता है, यूटिलिटेरियन का मतलब उपयोगिता, ठीक है। यानी कि किसी भी चीज़ की उपयोगिता वाला जो रवैया है उसका, वो सभी लोग क्या कर रहे हैं, सारे लोग क्या कर रहे हैं, उसकी प्रशंसा कर रहे हैं गवर्नमेंट की। तो क्या हो सकता है, क्या फैंसीफुल हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता है। फैंसीफुल का मतलब स्टाइलिश वगैरह होता है। यूजफुल हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। यानी कि यूटिलिटेरियन का सिनोनिम क्या है, यूजफुल है। थ्रस्ट का मतलब धकेलना होता है और डि डिसटेस्टफुल जो स्वादहीन हो या जिसका स्वाद अच्छा ना हो वो डिसटेस्टफुल होता है। अब नेक्स्ट वर्ड है सर्टेन। सर्टेन का मतलब होता है निश्चित, आपको पता ही है। और निश्चित का मतलब क्या हो सकता है, देखें ऑप्शन में। डाउटफुल मतलब जहाँ शंका में हो, ठीक है। और अप्रूवल मतलब यहाँ स्वीकार किया जाए कोई भी चीज़, क्या किया जाए, स्वीकार किया जाए। कॉशियस का मतलब सतर्क होता है और डेफिनेट का मतलब होता है निश्चित। तो निश्चित तो निश्चित यानी सर्टेन का और डेफिनेट का मीनिंग एक ही है। तो फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपसे पूछा है डायरेक्टली बेनेवोलेंट मतलब क्या सिनोनिम क्या होता है, तो पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। बेनेवोलेंट का मतलब होता है जो उदार टाइप का व्यक्ति हो, ठीक है, किसे हो, दयालु हो, उदार हो। तो सोबर का मतलब गंभीर, और ये भी दोनों का मतलब ही मैं लिख देता हूँ गंभीर टाइप का, ठीक है, और थोड़ा सीरियस हो जाता है ना वैसा वाला। जेनरस का मतलब उदार होता है, नम का मतलब एकदम चुप पड़ जाना, जैसे कि बोलना मत, चुप्पी बंद हो जाना, ठीक है। तो चुप होना या चुप्पी थाम लेना वो सब होते हैं नम का मतलब। ये शून्य पड़ जाना बात एक ही है। तो बेनेवोलेंट का मतलब जेनरस यानी कि दयालु, ठीक है। क्या आपको पता था? कमेंट में जरूर बताएं। इनमें से एक क्वेश्चन मैं डालने वाला कम्युनिटी में, तो आप उसमें ज़रूर आंसर दें और ठीक है, जरूर बताएं और कमेंट भी करें। नेक्स्ट है ही इज़ वेरी ईगर, तो ईगर का सिनोनिम पूछा है, इस तरह से क्वेश्चन पूछने जाने लगे हैं। तो जो ब्लैंक में बाद जो, अ, ब्रैकेट में दे रखा है उसका बताना है क्या सिनोनिम। ईगर का मतलब होता है उत्सुक, क्या होता है उत्सुक। अनकंसर्न, अनकंसर्न का मतलब जो निश्चित ना हो किसी के प्रति, ज़्यादा नॉनशलेंस हो या फिर हम बोल सकते हैं ज़्यादा ईगर ना हो, ठीक है। तो एंटोनिम बन गया। दूसरा वर्ड है हमारा कीन। कीन का मतलब उत्सुक होता है, तो आपको पता ही है ईगर और कीन दोनों ही एक वर्ड है, तो हम डायरेक्टली इस पर कर देंगे टेक। नेक्स्ट वर्ड है इर्क। इर्कसम, इर्कसम का मतलब क्या होता है? इर्कसम का मतलब होता है परेशान करने वाला। क्या होता है? परेशान करने वाला या कष्टप्रद बोल सकते हैं हम, सीधी सीधी कष्ट, ठीक है। क्या होता है? कष्टप्रद। डब्ल्यू एस का मतलब जैसे यहाँ पर शंका हो, शक हो, डाउट हो, वो डब्ल्यू एस होता है। तो ओबियसली दोनों ही क्या है, दोनों सिनोनिम है, तो आप आसानी से जज कर लोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा टेडियस। टेडियस का मतलब होता है थकाऊ, जो आपको थका दे। टायर्ड सम बिल्कुल हो सकता है, टायर्ड सम का भी मतलब होता है थकाने वाला या जो थकाऊ होता है। नेक्स्ट है होलसम। नेक्स्ट वर्ड है होलसम। होलसम का मतलब होता है पौष्टिक जो होता है उसको बोलते हैं हम होलसम। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे। रिपीटिशन का मतलब किसी भी चीज़ का रिवीजन, रिपीटिटिव का मतलब है किसी चीज़ को दोहराना, ठीक है, सिंपल सी बात। मैं दोबारा लिख देता हूँ, ठीक है। और थ्री स्कोर का मतलब होता है कोई भी मोर देन पचास साल का हो, मोर देन फिफ्टी ईयर्स, ध्यान रखना, ये यानी कि पचास साल से ज़्यादा का हो या साठ साल का जिसको हो वो सब बोल सकते हैं हम थ्री स्कोर। ध्यान रखना, बहुत ही अच्छा वर्ड है, नया वर्ड है, आपको मिल सकता है एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट है बैंडिटा। बैंडिटा का मतलब होता है एक तरीके से बदला लेना, प्रतिशोध, ठीक है। दूसरा है नेक्स्ट वर्ड है पैशन। पैशन का मतलब है किसी की इच्छा होना, किसी काम को करने की। डायलेमा का मतलब दुविधा, ठीक है, मैं यहाँ लिख देता हूँ। नेक्स्ट वर्ड है डिसएग्रीमेंट, यानी कि मतभेद होना, सीधा सीधा है। और वैसिलेट का मतलब हिलना, सीधा सीधी बात। अब आप ये बताइए, तो यहाँ पे डिसएग्रीमेंट के अलावा कोई ऑप्शन भी नहीं है जो यहाँ से रिलेट करे वेंडेटा यानी बदला लेने से। डिसएग्रीमेंट होता है तभी हम बदला लेते हैं, किसी झगड़ा हो जाता है, वैसे होता ही नहीं है। इनक्रेडिबल का मतलब अविश्वसनीय, जिस पे विश्वास ना करें, ठीक है, जिस पर विश्वास ना हो, मैं लिख देता हूँ ना हो। अब आप देखिए क्या हो सकता है, क्या रियलिस्टिक हो सकता है? नहीं, रियलिस्टिक का मतलब होता है सच्चाई, रीजनेबल का मतलब कारण, अनअचीवेबल जिसे हम प्राप्त ना कर सकें, अनबिलीवेबल जिसको हम विश्वास ना कर सकें, तो इनक्रेडिबल अनबिलीवेबल दोनों ही क्या है, सिनोनिम है, ठीक है। तो ये मैंने आठ क्वेश्चन लिए, आपने कितने क्वेश्चन किए और मैं कम्युनिटी में जरूर डालूंगा, उसमें जरूर मुझे क्या कर लेना, आंसर देना और कमेंट भी करना। साथ ही साथ मैं आपको यहाँ बता देता हूँ कि इसकी जो पीडीएफ है ना वो टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी और जिसका लिंक मैंने दे दिया है नीचे, ठीक है ना। तो अब हम चलते हैं सीधे सीधे editorial पर। editorial क्या कहता है देखिए, अब देखिए साइलेंट किलर, साइलेंट किलर कौन है? बीपी की बीमारी साइलेंट किलर के लिए बोला, साइलेंट किलर बीपी की बीमारी को बोला गया है, ठीक है। इन्होंने बोला India must get more people, लोगों को कराना है क्या ब्लड ठीक है, ब्लड कंट्रोल उनका क्या हो, कंट्रोल में हो, ठीक है, ब्लड ब्लड प्रेशर क्या हो, कंट्रोल में हो, या इंडिया को लोगों का ब्लड प्रेशर कंट्रोल कराने में कंट्रोल कराना है। कैसे कराना है? लोगों को अवेयर कराना है, जानकारी देनी है, ठीक है, ये सारी चीज़ें। अब मैं क्या करता हूँ, सेंटेंस को हाईलाइट कर देता हूँ और क्लॉज बाई क्लॉज एक्सप्लेन करता जाऊँगा, ध्यान से समझना, सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। ग्लोबली का मतलब व्यापक रूप से विश्व में, ठीक है। हाइपरटेंशन अफेक्ट यानी कि जब हाइपरटेंशन का मतलब होता है बीपी का बढ़ना, कहने का मतलब ग्लोबली अगर देखा जाए तो हाइपरटेंशन का इफेक्ट अगर देखें तो तीन में से एक, ठीक है, ग्लोबली दुनिया में देखा जाए तो तीन में से एक परसेंट क्या है हाइपरटें हाइपरटेंशन से क्या है अफेक्ट है या ग्रसित है। और फोर आउट ऑफ फाइव यानी फोर आउट ऑफ फाइव अगर देखा जाए do not have adequate control, यानी कि बीस परसेंट अगर मैं हंड्रेड परसेंटेज निकालूँ तो अस्सी परसेंट लोग ऐसे हैं जिनको अपने बीपी पर कंट्रोल नहीं कर पा रहे, ठीक है, यानी वन थर्ड लोग दुनिया में बीपी से ग्रसित हैं और उनमें से एट्टी परसेंट ऐसे लोग हैं जो एडिक्वेट कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, यानी पर्याप्त रूप से कंट्रोल बीपी पर नहीं कर पा रहे हैं। अकॉर्डिंग टू द फर्स्ट, मैं यहाँ देखिए, अब यहाँ देखिए इन्होंने क्या बोला है, according to the first health organisation W H O report on hypertension released on September 19। तो ये जो आंकड़े मैं दे रहा हूँ आपको, ये 19 सितंबर को डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट आई थी हाइपरटेंशन पर, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग बता रहा हूँ मैं, ठीक है। तो पहला सेंटेंस एकदम क्लियर हो गया, तो इतना क्लियर हो गया। अब मैं आगे वाले सेंटेंस को हाईलाइट करता हूँ इसे रब करके। आगे देखिए इन्होंने क्या बोला है कि it is a grim, grim का मतलब थोड़ा सा दुखद एक तरीके से रिमाइंडर है कि कंट्रीज मतलब जो देश हैं हैव डन लिटिल, थोड़ा सा कम किया है, ना के बराबर किया है, to keep the biggest risk factor for death death and disability. कहने का मतलब है कि डेथ और डिसेबिलिटी के लिए बिगेस्ट फैक्टर है हाइपरटेंशन, ठीक है, उसके लिए कंट्री ने कुछ ज़्यादा बेहतर काम नहीं किया है, ठीक है। अंडर चेक डेस्पाइट यानी कि उसको चेक करने के लिए बीपी को कैसे चेक किया जाए, उस पर ट्रीटमेंट कैसे किया जाए, जबकि डेस्पाइट का मतलब जबकि इजी अवेलेबिलिटी है इसकी, इनएक्सपेंसिव मेडिसिन मिलती हैं बीपी की। कहने का मतलब है कि हमारे देश में या किसी और देश में भी जो मेडिसिन आ रही है इसकी, ठीक है, यानी कि सारी चीज़ सस्ती दवाइयाँ और उसकी जो चेकअप है ज़्यादा महंगे नहीं है, उसके बावजूद भी लोग कंट्रोल नहीं कर पाते या फिर इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। ठीक है, ऐसा भी आप बोल सकते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, नेक्स्ट सेंटेंस को हाईलाइट करता हूँ यहाँ पे और इसे एक्सप्लेन करता हूँ। ये देखिए क्या बोला है, अनकंट्रोल जो बीपी ओवर, यानी कि ऐसा बोल सकते हो ओवर 140 आउट ऑफ 90, यानी कि जब 90 से ऊपर चला जाता है वो हाइपरटेंशन या बीपी हाई हो जाता है, ऐसा बोला जाता है। ठीक है, मेजरमेंट मैक्सिमम 80 तक होना चाहिए या 90 के बीच में। Is a main risk factor for the cardiovascular disease, यही मेन फैक्टर है हृदय रोग बीमारी का, सच एज हार्ट अटैक होना, स्ट्रोक होना हार्ट में, ठीक है, और the most common cause of death, disease and death, ये सबसे कॉमन फैक्टर है बीमारी का और मृत्यु का। ठीक है, यानी कि बीपी से ही हार्ट अटैक आने के चांस ज़्यादा रहते हैं। क्लियर है? तो इस चीज़ को क्या करना चाहिए, कंट्रोल, क्योंकि ग्लोबली देखा जाए तो वन थर्ड परसेंट लोग तो इसी से बीमार है, बीमार हैं। ठीक है, इन्होंने क्या बोला है कि it is important to note that, ये नोट करना या ध्यान देना जरूरी है कि that health risk associate with hypertension do not begin at over 140 out of 90, यानी कि ये बोला है कि हाइपरटेंशन एसोसिएट जो होता है वो सीधे सीधा हेल्थ से है, और अगर 140 हो रहा है तो इसका मतलब इससे ऊपर जा रहा है तो समझ लीजिए बहुत रिस्क है जीवन के लिए, यानी कि मृत्यु भी हो सकती है, हार्ट अटैक भी आ सकता है। तो इन चीज़ों को क्या करना चाहिए, थोड़ा सा कंट्रोल करना चाहिए और ध्यान देना विशेष तौर पे। तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर ये लोग आप लोग पढ़ रहे हो तो आप लोगों को भी जानकारी होनी चाहिए इन चीज़ों की। इंस्टीड का मतलब इसके अलावा या इसके सिवाय देखा जाए, they operate in a continuum even below what is classified as a clinical hypertension. अगर, अगर देखें कि लगातार इससे बिलो भी होता है, मतलब 140 से कम भी होता है, specially in the people who are diabetic, जो डायबिटिक मतलब शुगर की बीमारी है उनके अंदर कम भी होता है। आर ओबीस, जो लोग बहुत मोटे हैं, फैटी लोग हैं, उनके अंदर भी। दोज हु कंज्यूम टबैको, और जो तम्बाकू खाते हैं, ठीक है, और अल्कोहल पीते हैं या शराब पीते हैं, ठीक है, टबैको खाते हैं, तो उनके अंदर भी बीपी के केसेस बने रहते हैं। ठीक है, तो उनको भी क्या करना है, कंट्रोल करना है। कैसे करेंगे तो ये आगे बताया जाएगा। फिलहाल तो गवर्नमेंट ने बहुत सारे क्या कर रखे हैं, दवाइयाँ इसकी आती होंगी, ठीक है, हालांकि वो मेंशन नहीं है लेकिन अभी कॉज बताए हैं केवल। तो डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, इतना कोई ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा खर्चा हो, एक्सपेंसिव नहीं है, ठीक है। हैंस इस प्रकार reports on hypertension, hypertension level in the population underestimate the cumulative risk of blood pressure या हाई ब्लड प्रेशर।
इस प्रकार जो रिपोर्ट है हाइपरटेंशन वो लेवल बताती है कि पॉपुलेशन जो अंडर एस्टिमेट करती है उसे कम आकलन में लेती है, मतलब ऐसा ज़्यादा सीरियसली नहीं लेती उसको, ठीक है। और यही एक क्यूमुलेटिव क्या है, रिस्क ब्लड प्रेशर है, यानी कि जो ब्लड प्रेशर है वो एक रिस्क है किस चीज़ का, डेथ का, क्योंकि फैटल डिसीज भी हो सकता है अगर ये 140 से ऊपर जा रहा है तो। लोग इस पर ज़्यादा ध्यान देते नहीं हैं। क्लियर है। आगे बोला है in the W H O report, जो डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट है that rely on the 2019 data, यानी कि 2019 के डेटा पर रिली डिपेंडेंट है ये पूरी की पूरी रिपोर्ट। 188 मिलियन इंडियंस एडल्ट या 32 40 79 ईयर्स, जो लोग 30 से 79 ईयर तक के जो लोग हैं वो हाइपरटेंशन से पीड़ित हैं लगभग, ठीक है। वन ऑफ ऑफ देम, उनमें से the condition has been diagnosed only 37%, यानी कि जो डायग्नोज की जा रही है, ठीक की जा रही है, उनका वो तेईस सैंतीस परसेंट है और तीस percent are the treated and meagre, meagre मतलब थोड़ा सा या कम, या थर्टी परसेंट जो लोग हैं वो थोड़े से people have hypertension under control, और तीस परसेंट लोग हैं उनका ही क्या है वो जो बीपी है वो अंडर कंट्रोल में है, और थर्टी सेवन परसेंट कैसे हैं वो डायग्नोज हो रहा है, उनका ट्रीटमेंट चल रहा है। ये सारी की सारी कंडीशन उन लोगों के बीच में जो तीस से सेवेंटी नाइन ईयर के लोग हैं, और ये जो आंकड़े हैं वो 188 मिलियन पीपल, ठीक है, या लोग इंडिया के हैं उनके अंदर है, या उनके वहाँ से लिया गया ये आंकड़े, या इतने लोग पीड़ित हैं बीपी से कहीं ना कहीं, ठीक है। आगे मैं सेंटेंस को कर देता हूँ हाईलाइट, क्लियर यहाँ तक है। बहुत ही आसान चीज़ें को हमें सीखना है, हालांकि थोड़ी सी आवाज़ हो सकता है आ रही हो, लेकिन उसे अवॉइड कर दें, अब ठीक हो जाएगी। Women appear to be marginally better than man, कि अगर हम विमन की कंडीशन देखें वो मैन से कंडीशन उनकी अच्छी है। इन हैविंग कंडीशन डायग्नोज, और उनकी अगर कंडीशन है तो वो डायग्नोज भी की गई है, ट्रीटेड एंड कंट्रोल, और उन्होंने कंट्रोल भी कर लिया है। बेस्ड ऑन द स्केची मतलब अनकम्प्लीट, ठीक है, ठीक है, या लेस कंप्लीट बोल सकते हो। डेटा है from part of India, India से लिया गया है। स्ट्रोक का मतलब होता है आघात होना, इंसिडेंस जो घटनाएं हैं जैसे हार्ट अटैक आना, ठीक है, ये जो घटनाएं हैं was found between one zero eight one seventy two पर वन लाख पीपल पर ईयर, यानी कि 108 से लेकर के 172 लोग को क्या आता है एक साल में हार्ट अटैक स्ट्रोक आता है, ठीक है। ये घटनाएं लगभग 108 से 172 लोगों के बीच में आता है, एक लाख लोगों में ये तय है, आना है, आंकड़े ऐसे आए हैं। The one month case fatality rate was 18% to 42%, यानी एक मंथ में देखा जाए तो 18 से 42% के आ, क्या होता है फैटिलिटी, यानी कि मृत्यु तक हो जाती है। As per the February 22 study, अगर देखा जाए अब तक फरवरी तक 2022 तक की जो स्टडी है उसके अनुसार ये आंकड़े बता रहे हैं कि 18 से 42% जो लोग हैं उनकी क्या होती है फैटल डिसीज, यानी कि यही बीपी की वजह से मृत्यु हो जाती है जब स्ट्रोक वगैरह आता है तो।
ठीक है, अब मैं अगला सेंटेंस को हाईलाइट करता हूँ। इन्होंने बोला है इन ग्लोबली बर्डन, अगर ग्लोबली दुनिया में देखें डिसीज रिपोर्ट का जो बर्डन है in 2019 heart attack was leading cause of death and disability in India. India के अंदर भी, ठीक है, क्या है ये लीडिंग कॉज है, लीडिंग कॉज है, मुख्य कारण बन चुका है हार्ट अटैक, ठीक है, ये डिसेबिलिटी होने का, ठीक है, कि कोई फंक्शन ख़राब होता है हार्ट का या कुछ ख़राब होता है तो डिसेबिलिटी आ जाती है या फिर मृत्यु ही हो जाती है। बोला जाता है तीन बार अगर हार्ट अटैक आ रहा है तो थर्ड टाइम उसकी मृत्यु होना तय है, ऐसा मैंने सुना है, एग्जैक्टली ऐसा है या नहीं है पता नहीं, ठीक है। स्टडीज़ हैव शोन, जो स्टडीज़ है वो दर्शाती हैं द एक्सेस सॉल्ट कंजप्शन। अच्छा, कारण क्या है बीपी के ज़्यादा होने के? एक्सेस ज़्यादा खाना, एक्सेस मात्रा में क्या चीज़, सॉल्ट। पहली बात देखिए रिकमेंडेशन डब्ल्यू एच ओ को क्या है, ओवर फाइव ग्राम आ डे, अगर फाइव ग्राम से भी ज़्यादा एक दिन में खाते हैं नमक तो वो बीपी का केस बनेगा पक्का उसे। इज रिस्पॉन्सिबल फॉर सेवनटीन और थर्टी परसेंट ऑफ हाइपरटेंशन, यानी कि सत्रह से तीस परसेंट लोग ऐसे हैं जो कि नमक ज़्यादा खाते हैं और उसकी वजह से उन्हें क्या जाता है, बीपी की बीमारी हो जाती है, ठीक है, हाइपरटेंशन की बीमारी हो जाती है, ठीक है, जो कि साइलेंट किलर है, यानी कि पता भी नहीं चलेगा और प्यारे हो जाओ भगवान को, इसलिए नमक कम खाओ। While member states are are required to achieve thirty percent relatively reduction in mean population intake of salt by two thousand twenty five, कि अगर मेंबर्स जो हैं, यानी कि जो आ, इनके डब्ल्यू एच ओ में पहले तो सभी जुड़े हुए हैं, तो उनसे ये आ, बोला गया है रिलेटिवली रिडक्शन करना है। रिडक्शन का मतलब कमी करनी है, किसमें, कि तीस परसेंट तक जो नमक खा रहे हैं 2025 तक क्या कर दें, कमी कर दें, किस चीज़ में, नमक खाने में, ठीक है, मतलब ज़्यादा मात्रा में जो ओवर फाइव ग्राम पर डे खा रहे हैं ना, उनसे बात हो रही है, वो कम कर दें। इंडिया इज येट इम्प्लीमेंट, उसे इम्प्लीमेंट करना है, मैनी कंपोनेंट्स, बहुत सारे कंपोनेंट, ठीक है। W H O prescribe cut down the salt intake, जो लोग प्रिस्क्रिप्शन दे रखा है, पहले ध्यान रखिए किसने, डब्ल्यू एच ओ ने, उसके अकॉर्डिंग क्या खाना है, नमक खाना है, और नमक में कटौती करनी है इनटेक करने में, खाने में, क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं है नमक ही है, बहुत सारी चीज़ें क्या होता है हम बाहर से खा लेते हैं नमकीन वगैरह, ठीक है, ऐसा लगता है कि हाँ ये अच्छी है, बट आप अच्छी नहीं कह सकते क्योंकि उसमें सॉल्ट की मात्रा ज़्यादा होती है, क्योंकि आपने जो पहले न्यूट्रिशन जो हैं वो तो आप पढ़ के खाते नहीं होगे, लिया और खा लिया। हमारे यहाँ पे जैसे समोसा है, खाते हैं जबकि वो बहुत डेंजरस है, ठीक है। आ है a study in four Indian state published, एक स्टडी पब्लिश हुई फोर इंडियन स्टेट में इन 2021 में, found high salt and sugar content in packaged food, यानी कि जो पैकेज्ड फूड है उसमें हाई लेवल पे सॉल्ट पाया गया और क्या पाया गया, आपका शुगर पाया गया, ठीक है। शुगर और सॉल्ट दोनों ही ज़्यादा मात्रा में पाए गए जब स्टडी की हुई की, ठीक है। आगे इन्होंने क्या बोला है कि making front of pack nutrition level mandatory, कि क्या कर दिया गया है फ्रंट पैक पर, यानी कि सामने से अगर देखोगे तो न्यूट्रिशन जो है लेवल मैंडेटरी कर दिया, उसमें लिखा होना चाहिए इसमें क्या क्या है। Encouraging the formulation of the food, cut down salt, और एनकरेज इस बात के लिए किया जाता है फैक्ट्रियों के लिए कि इसमें फूड को या इसमें फूड में इस तरह से खाना खाएं या इस तरह से चीज़ें बनाएं कि उसमें सॉल्ट की मात्रा कम हो। एंड रेजिंग अवेयरनेस, ठीक है, और लोगों में रेजिंग मतलब बढ़ानी है अवेयरनेस में जानकारी, people to reduce salt intake should be urgently undertaken, कि लोगों को तुरंत ही अभी क्या करना चाहिए, नमक को कम से कम खाना चाहिए, जो लोग खा रहे हैं वो डेंजरस है, लोगों में अवेयरनेस फैलाना ज़रूरी है, ठीक है। गवर्नमेंट को ये इनिशिएटिव लेना चाहिए, आई थिंक लिया भी होगा, अभी आगे पढ़ के पता चल जाएगा। India has however done well improving blood pressure control in people with hypertension through the novel idea hypertension control initiative, यानी कि हाइपर, ये लिखा है यहाँ से इंडिया हाइपरटेंशन कंट्रोल इनिशिएटिव, एक नया इनिशिएटिव है जिसमें काफ़ी अच्छा किया है, इम्प्रूव हुआ है ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में लोगों के, ठीक है। और ये नया आइडिया है, नोवेल मतलब नया होता है, इंडिया हाइपरटेंशन कंट्रोल, ये इनिशिएटिव है, ठीक है, हमारे सरकार का। इससे क्या लोगों में थोड़ी सी अवेयरनेस हो रही है और वो लोगों ने इनटेक करना किस चीज़ को, नमक को कम किया है और इसके अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं, ठीक है। आगे देखिए, ओ मैं फिर से हाईलाइट कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए इन्होंने क्या बोला है कि लॉन्च इन 2018, ये इनिशिएटिव कब लागू हुआ था, दो, ये लॉन्च हुआ था 2018 में। I H C I has successfully enrolled one नहीं 5.8 million hypertensive patient for treatment in 27 states as June of 23, as of June 23, यानी कि एज ऑफ का मतलब अब तक जून 23 तक 5.8 मिलियन लोगों ने या पेशेंट ने ट्रीटमेंट 27 स्टेट में करा रहे हैं लोग, ठीक है। यानी कि लोग ट्रीटमेंट भी करा रहे हैं इस इनिशिएटिव के थ्रू, ठीक है, आई एच सी आई के थ्रू, और ट्री ठीक भी हो रहे हैं, ठीक है। तो लोगों में अगर अवेयरनेस आए तो मुझे लगता है ये बीमारी होगी भी नहीं। Importantly 48 percent of patient enrolled at primary health centre, ठीक है, प्राइमरी लेवल पे क्या हो एनरोल्ड हैं, and 55% health wellness centre achieved blood pressure control as of March 2021, 2021 के मार्च तक उन्होंने ब्लड प्रेशर पर वह 55% लोगों ने कंट्रोल भी अच्छा पाया है, ठीक है। और 27 स्टेट यानी कि हमारे 27 स्टेट में क्या है ये अभी चल रहा है। आगे इन्होंने क्या बोला है ये देखिए इट इज़ नाउ इम्पोर्टेंट. अब इंपॉर्टेंट क्या है, ग्रेटली, ग्रेटली यानी बड़े रूप में इंक्रीज करना है number of hypertensive people on treatment. ठीक है, लोगों को अवेयर करना है जो जिनका ट्रीटमेंट चल रहा है उनको भी, ठीक है, क्या किस चीज़ के लिए, keep blood pressure under control, keep blood pressure को अंडर कंट्रोल में रखा है। कैसे रखा जाएगा, नमक कम खाएं, एक्सरसाइज करें, ठीक है, और शुगर भी कम खाएं, ये सारी चीज़ें कम करें तो ये आराम से बीपी क्या हो जाएगा, कंट्रोल में आ जाएगा। ठीक है, और आज का editorial कैसा लगा, ठीक है, और आप लोग ना चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ज़्यादा अपडेट पाने के लिए, और कम्युनिटी में आंसर ज़रूर देना कैसा लगा editorial मुझे ज़रूर बताएं। थोड़ी सी आवाज़ का मुझे लगता है आई होगी आज, लेकिन थोड़ा सा मैनेज कर लें, शायद कल ना आए। और हैव अ गुड डे, आप एंजॉय कीजिए, पढ़ते रहिए।